नमस्कार, कैपिटल टीवी देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सोनाली। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। कुछ ही देर पहले yogi adityanath ने बतौर सीएम उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के तौर पर दोबारा शपथ ली और इस वक्त की बड़ी खबर ये आ रही है कि Akhilesh Yadav ने बधाई से ज्यादा उन पर तंज कसा है। उन्होंने ट्वीट करके क्या जानकारी, क्या ट्वीट किया है पूजा बताइए।
बिल्कुल, देखिए सभी की निगाहें थी कि Akhilesh Yadav yogi adityanath के शपथ समारोह को लेकर क्या बोलते हैं। हालांकि इनविटेशन उनको बकायदा गया था, पहले उनको इनविटेशन लेटर गया, जिसके बाद उन्होंने ये मीडिया के सामने कहा कि वो शपथ समारोह में नहीं जाएंगे जब तारीखों का ऐलान हो गया। उसके बाद कल खुद, अ, सीएम yogi adityanath ने उनको फ़ोन किया, उनको इन्वाइट किया, उसके बाद भी वो नहीं आए। अब उन्होंने एक ट्विटर पे ट्वीट किया है, तो मैं चाहूँगी कैमरा पर्सन भोला को कि ज़रा वो ट्वीट दिखाइए। देखिए ये Akhilesh Yadav का ट्विटर अकाउंट है जिसपे Akhilesh Yadav ने ट्वीट करके लिखा है कि नई सरकार को बधाई कि वो सपा के बनाए स्टेडियम में शपथ ले रही है। शपथ सिर्फ सरकार बनाने की नहीं, जनता की सच्ची सेवा की भी लेनी चाहिए। तो एक तो वो ट्वीट करके क्रेडिट ले रहे हैं कि ये, अ, जो स्टेडियम है वो हमने बनाया है, क्योंकि और क्रेडिट लेने की तो उनकी आदत है, चाहे वो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की बात करें, एम्स की बात करें, या, अ, इलेक्शन के पहले जितने भी बीजेपी की तरफ से बड़े-बड़े, अ, चीज़ों का उद्घाटन हुआ, शिलान्यास किया गया, तो उसमें वो क्रेडिट लेने आ गए थे।
जी।
तो उनका इस चीज़ को लेकर हालांकि बहुत मजाक भी उड़ाया जाता था कि अखिलेश कूद पड़ते हैं क्रेडिट लेने के लिए। तो आज का स्टेडियम जो कि बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन है, अ, जहाँ पे इतना बड़ा भव्य शपथ समारोह हुआ, तो उसमें भी वो क्रे-, क्रेडिट लेने के लिए कूद पड़े और ट्वीट करके कह रहे हैं कि हमने उस स्टेडियम को बनाया है और सपा के बनाए स्टेडियम में शपथ, अ, लेने के लिए नई सरकार को बहुत-बहुत बधाई। कॉन्ग्रेचुलेशन करने का उनका जो तरीका है वो थोड़ा सा एटीट्यूड वाला, तंज वाला है। उन्होंने लिखा है शपथ सिर्फ सरकार बनाने की नहीं, जनता की सच्ची सेवा की भी लेनी चाहिए। मतलब वो कह रहे हैं कि आप जनता की सच्ची सेवा कीजिए। तो ये ट्वीट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि, आ, एक तो yogi adityanath ने आज शपथ लिया और इकाना स्टेडियम पे मैं अब आऊँगी। देखिए Akhilesh Yadav की सरकार जब थी तो इसमें, आ, स्टेडियम का कार्य नो डाउट शुरू हुआ था, तो वो क्रेडिट ले रहे हैं कि हमारी सरकार में इसका काम शुरू हुआ, लेकिन ये पूरा इसको yogi adityanath की सरकार ने कराया। 2018 में इकाना स्टेडियम का काम पूरा हुआ और उसके बाद Atal स्टेडियम इसका नाम रखा गया, अटल बिहारी वाजपेयी के नाम से स्टेडियम का नाम बदला गया। ये स्टेडियम में जितनी नई तकनीक चीज़ें आई हैं, सिटिंग अरेंजमेंट हो या बारिश में पानी ना भरे, पानी को कैसे निकाला जाए, या स्पोर्ट्स की एक्टिविटी के हिसाब से जितनी भी कंफर्ट जोन और जितनी नई नई तकनीकें हैं वो बीजेपी की सोच थी और बीजेपी ने उसको इम्प्लीमेंट किया। सिर्फ जगह अलॉट कर देने से स्टेडियम का क्रेडिट Akhilesh Yadav नहीं ले सकते।
इकाना स्टेडियम जो अब Atal Stadium के नाम से जाना जाता है, आज उस पर सभी की निगाहें थी, क्योंकि पहली बार हमने मैच भी कई देखे, कितने सारे मैचेस हुए, उसमें भी इतनी ज़्यादा भीड़ देखने को नहीं मिली थी जो आज yogi adityanath के शपथ समारोह में देखने को मिली कि एक साथ एक ही स्टेज पे बीजेपी शासित प्रदेशों के सारे मुख्यमंत्री, बड़े-बड़े उद्योगपति, सारे सारे इतनी जनता। खास बात यह है कि पूरा जो स्टेडियम है वो पचास हजार की कैपेसिटी का है, लेकिन आज हमने देखा कि स्टेडियम का जो मेन प्लेग्राउंड है, ग्रीन वाला जो एरिया, वहां पे भी लोगों को बिठाया गया। मतलब सिटिंग अरेंजमेंट तो फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड का है भी, उसके बाद भी अंदर भी लोग वहां पे खड़े थे। तो नो डाउट ये मेमोरीज जो है वो इतिहास के पन्नों में आज का शपथ समारोह याद रहेगा। इसको लेकर अखिलेश ने तंज किया है ट्वीट के माध्यम।
बहुत बहुत शुक्रिया पूजा बातचीत के लिए। तो कल ये खबरें आ रही थी कि Akhilesh Yadav को ब-, सीएम ने, अ, कॉल किया था बबीता, और उन्होंने ब-, न्योता दिया था। Akhilesh Yadav को बहुत अच्छे से इसको लेना चाहिए था, उनको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहिए था, जनता की जो राय जो चुनाव में आई है उसको सर्वोपरि रखना चाहिए था, लेकिन क्यों वो लगातार तंज कसते रहते हैं?
अ, देखो सोनाली, कहा कह सकते हैं क्योंकि इतनी बड़ी हार हुई है चुनाव में, इतने बड़े-बड़े दावे किए गए थे, उन्होंने ट्वीट भी किए थे काफ़ी कि इस बार सपा की ही सरकार आएगी। उन्होंने दो ही, अ, रिजल्ट्स में उन्होंने ये बता दिया था, उन्होंने दो ही वोट में बता दिया था कि नहीं नहीं हमारी ही सरकार आने वाली है। और उसके बाद जब ये रिजल्ट आते हैं तो उसमें कुछ उलट ही देखने के लिए मिलता है, तो उनकी बौखलाहट समझ में आ सकती है कि भैया क्यों Akhilesh Yadav जो इतना बौखलाए हुए हैं। और साथ ही साथ जो आप कह रहे हैं कि कांग्रेस, क्यों उन्होंने फ़ोन भी किया था योगी जी ने, तो आपका क्वेश्चन ये था कि योगी जी ने, अ, उन्हें कॉल किया था, स्पेशली इनविटेशन दिया था, लेकिन फिर भी उस दौरान भी उन्होंने कोई ना ही उन्हें, अ, बधाई दी, ना ही उनकी तरफ से कोई रिएक्शन आया था। तो वही सब चीज़ें होती हैं। तो ये एक है ना, हार का जब सामना करता है इंसान, एक कमज़ोर इंसान की ये एक तरह से कह सकते हैं, अ, कि एक निशानी होती है। क्योंकि क्या होता है ना, जो एक स्ट्रांग पर्सन होता है वो सामने से आपको बधाई देता है। जहाँ सबकी निगाहें टिकी हुई थी कि Akhilesh Yadav जो है क्या रिएक्शन देते हैं, अपना योगी जी को बधाई देते हैं कि नहीं। सुबह सुबह से ही लोग ये देख रहे थे क्या वो स्टेडियम में आएंगे, क्या वो उनके शपथ समारोह में, अ, वो आएंगे कि नहीं आएंगे। तो ये इन पर, उन पर खास नज़र थी लोगों की, क्योंकि, अ, और ऊपर से उन पे फ़ोन भी गया था, मुलायम सिंह यादव जी को भी बुलाया गया था, लेकिन उनके परिवार से कोई भी वहाँ पर दिखाई नहीं दिया था। तो ये कमज़ोर पर्सन की निशानी होती है, क्योंकि फिर उसके बाद जो है अब अखिलेश जी ने जब उन्हें बधाई दी है, जब शपथ समारोह खत्म हो गया, जबकि हम देख रहे थे ट्विटर पे भी कितने सारे लोगों ने उन्हें बधाइयों के तांता लग गया था, एकदम से बधाइयों की भीड़ लग गई थी कि योगी जी आ रहे हैं, योगी जी आ रहे हैं। तो एक तरह से जहाँ पर अखिलेश जो है लगातार उन पर तंज कसते रहते हैं, वो उनका काम ही है तंज कसना। वहीं पर एक खबर कल भी आई थी, उन्होंने जिस तरह से होता है कि शपथ समारोह उनको पता था, सभी को पता था शपथ समारोह 25 मार्च को होने वाला है, सभी लोग उसके लिए उत्साहित थे, लेकिन वहीं जो है अखिलेश जो है अखिलेश की ही क्या, अगर स्वामी प्रसाद मौर्य की भी बात कर ली जाए तो स्वामी प्रसाद मौर्य भी कहीं ना कहीं बौखलाए हुए हैं, वो कहीं ना कहीं से ढूंढ रहे हैं क्या खबर निकाले, क्या खबर निकाले, बीजेपी के खिलाफ हम क्या बोले। तो कल अखिलेश ने छुट्टा जानवरों पे भी बीजेपी पर तंज कसा कि ये देखिए जानवर इस तरह से दौड़ रहे हैं, ये हो रहा है वो। लोगों ने उन्हें काफ़ी ट्रोल किया इसके लिए भी कि कहा, क्योंकि मोदी जी ने खुद अपने चुनावी उसमें कहा था कि जब वो जनसभा कर रहे थे उस दौरान उन्होंने कहा था कि जब 10 मार्च का रिजल्ट आ जाएगा, आचार संहिता खत्म हो जाएगी और जब सरकार बन जाएगी तो हम छुट्टा जानवरों पर भी पूरा काम करेंगे, जो भी किसानों की समस्याएं होंगी हम उन पर भी काम करेंगे। लेकिन वही है ना, तंज कसने की जिसको आदत होती है, बौखलाए हुए जो लोग होते हैं वो अक्सर यही कहते हैं। तो वही सब चीज़ें थी, तो उसका जवाब भी उनके कहते हैं ना कि उनके फॉलोअर्स ने दिया है, योगी जी को प्यार करने वालों ने दिया है। उन्होंने सीधे बोला है कि सरकार आएगी तो ये काम भी होंगे। और साथ ही साथ लोगों ने ये भी ट्रोल करते हुए उन्हें ये बोला कि जब जानवर, जब गायें कटती थी, जब ये सारी चीज़ें होती थी, तब तो आपको बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता था, तब तो आप उन मुसलमानों के साथ खड़े हो जाते थे, कुछ लोगों के साथ आप खड़े हो जाते थे, तब तो आपको बिल्कुल आ, उनकी चिंता नहीं थी। आ, अब आपको चिंता हो गई, गोवंशों की चिंता हो गई, आपको छुट्टा जानवरों की चिंता हो गई, तो यही सब चीज़ें। और अब जो है अखिलेश का जो तंज आया है एकदम से, बधाई नहीं दे रहे हैं, तंज कस रहे हैं। वो तंज कसते हुए दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने सीधे ट्वीट किया कि हमारा स्टेडियम, अगर आपका स्टेडियम था आपको खुद आना चाहिए था, आपको खुशी जतानी चाहिए थी कि हमारे स्टेडियम में हो रहा है, लेकिन आपने क्या तंज कसा है कि हमारा स्टेडियम है, वहाँ पे आप शपथ ले रहे हैं, आपको बधाई हो। तो ये सब चीज़ें जो है कमज़ोर पर्सन की निशानी होती है। जी।
बहुत बहुत शुक्रिया बबीता बातचीत के लिए। यानी कि विपक्ष की बौखलाहट और बिलबिलाहट अभी तक खत्म नहीं हुई है। युधिष्ठिर, क्रेडिट लेने की Akhilesh Yadav की आदत अभी भी नहीं गई है।
देखिए, ये तो शुरू से हुआ है। चुनाव में देखा होगा आपने किस तरह से इन्होंने कई पूर्वांचल एक्सप्रेस भी बताया, जिस तरह से कई जगह इन्होंने क्रेडिट लिया, लेकिन ये सुधरेंगे नहीं। आप देखिए इन्होंने ट्वीट जो किया है, उस ट्वीट से एक बात तो साफ है कि Akhilesh Yadav बहुत बुरी तरह से बौखलाए हुए हैं और इस बौखलाहट की जो स्थिति है वो पूरा देश देख रहा है, प्रदेश देख रहा है। अब समझिए, विपक्ष के नाते अगर बीजेपी, आपने देखा होगा कि बीजेपी अगर कहीं विपक्ष में है और वहां पर किसी पार्टी का सीएम बनकर आता है तो खुद PM Modi बधाई देते हैं उनको, बीजेपी के कई नेता भी बधाई देते हैं, लेकिन एक विपक्ष के बड़े लीडर के तौर पर जिस तरह की घृणित सोच पाले हुए Akhilesh Yadav नफरत दिखा रहे हैं, उससे कहीं ना कहीं जनता भी समझ रही है और जनता इस बात को समझ रही है कि जब इतनी घृणित सोच इनके अंदर है तो ये जनता के प्रति क्या सोच रखते होंगे। इन्हें सिर्फ अपने पेट भरने हैं, इन्हें सिर्फ मलाई खानी है, इन्हें जनता के हितों से कोई मतलब नहीं है। अच्छा देखिए, इन्होंने ट्वीट में लिखा है, एक ट्वीट और पहले किया पाँच घंटे पहले जब शपथ ग्रहण समारोह हो रहा था, तो एक स्टेडियम का वो ट्वीट लिख रहे थे जिसमें बता रहे थे कि देखिए स्टेडियम के आसपास कैसे कंपनीज हैं, बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, एच सी एल है और ये सब हमने करवाया है और आप वहाँ पर जो है स्टेडियम में शपथ ले रहे हैं। और अभी जो ट्वीट किया है उसमें ये कहा है कि बधाई हो आपको और हमारे बनाए हुए सरकार के उसमें स्टेडियम में शपथ ले रहे हैं, आपको सच्चे भाव से काम करना चाहिए ना कि सत्ता के लिए। तो इससे ये साफ है Akhilesh Yadav का दर्द अब भी छलक रहा है। वो जो आशा आकांक्षा के साथ लगे हुए थे चुनाव में और बड़ी-बड़ी बातें कर रहे थे, दावे कर रहे थे, आसमानी सपने देख रहे थे, मुंगेरी लाल के सपने देखकर ये कह रहे थे कि ना हमारी सरकार आएगी तो स्थिति बहुत कुछ सुधार देंगे, कह रहे थे कि भाप निकल जाएगी सबकी। अच्छा, अब योगी जी का जो बुलडोजर है वो गरजेगा, इन सब की भाप निकालेगा और बताएगा कि आप जो ट्वीट कर रहे हैं, अभी Akhilesh Yadav पर मुकदमे चल रहे हैं, खनन घोटाला आपने सुना होगा कि वो खनन घोटाला जिसमें एक बड़ी आईपीएस भी शामिल थी, चंद्रकला, वो भी शामिल थी। अब उसमें लगता है कि कार्रवाई होने वाली, अब तक ये मामला शांत था, लेकिन अब कहा यह जा रहा है कि Akhilesh Yadav ने जो हरकतें दिखाई चुनाव के बीच, जो चुनावी माहौल खराब करने की कोशिश की, जिस तरह से चुनाव परिणाम के एक दिन पहले उन्होंने ट्वीट करके अपने कार्यकर्ताओं को भड़काने की कोशिश की, अब योगी जी समझ रहे हैं इस बात को कि ऐसे लोगों को ऐसी स्थिति में ना छोड़ा जाए कि आगे इनका जो कह सकते हैं जहर है वो और किसी को डस पाए। इसीलिए योगी जी इस बार इनके सारे डंक को निकाल के फेंक देंगे और सारे जहर को खत्म करेंगे। बुलडोजर गरजना शुरू हो गया, आपने देखा होगा अभी पिछले जब तक शपथ ग्रहण समारोह नहीं हुआ उससे पहले बुलडोजर जमकर गरज रहा है 10 तारीख के बाद दे। तो मुझे लगता है कि Akhilesh Yadav को ये शर्म आनी चाहिए कि आप विपक्ष के एक नेता हैं, आपको बधाई देनी चाहिए थी और ये बधाई बहुत अच्छे तरीके से देनी चाहिए थी कि आप विपक्ष में, आपके पास अच्छी खासी सीटें, विपक्ष के आप बड़े नेता हैं, तो आपको बधाई देने के ऐसा नहीं किया, तो इससे साफ है कि Akhilesh Yadav सुधरने वाले नहीं हैं। और कहते हैं कि विनाशकालीन विपरीत बुद्धि, जब व्यक्ति का बना विनाश आता है तो उसकी बुद्धि विपरीत हो जाती है, तो ऐसी ही स्थिति बन गई है। मुझे लगता है कि Akhilesh Yadav को सबक लेना चाहिए बीजेपी के बड़े नेताओं से कि कैसे ये लोग जब किसी और राज्य में किसी और पार्टी की सरकार बनती है तो कैसे ये लोग उनको बधाई देते हैं। तो Akhilesh Yadav आप सुधर जाइए, आपको राजनीति करनी है, इसीलिए आपको ओछी हरकतों से बचना चाहिए।
यानी कि रस्सी जल जाए लेकिन बल ना जाए। योगी सरकार ने फिर से एक बार शपथ ली है और सैंतीस साल का रिकॉर्ड तोड़ते हुए yogi adityanath ने आज वो करके दिखाया जो पिछली सरकार नहीं कर पाई। और एक बार फिर Akhilesh Yadav की बिल, बिलबिलाहट और बौखलाहट साफ है। उन्होंने कॉन्ग्रेचुलेट करने की जगह तंज कसते हुए उन पर कहा कि इकाना स्टेडियम हमारा था और क्रेडिट लेने की आदत हमेशा की तरह Akhilesh Yadav की नहीं जाएगी। इस खबर पर हमारी नजर बनी हुई है। कैमरामैन भोला के साथ मैं सोनाली, कैपिटल टीवी।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।